amit shah के दौरे का उद्देश्य यह है कि लोकसभा चुनाव के बाद जो कार्यकर्ताओं का मनोबल डाउन हो गया है, उस मनोबल को कैसे ऊपर लाया जाए। महेंद्रगढ़ में पार्टी की जड़ें गहरी है। amit shah महेंद्रगढ़ में एक बड़ा संदेश देने आ रहे हैं। महेंद्रगढ़ से शुरुआत इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पार्टी वहां पर पहले से ही काफ़ी मजबूत स्थिति में है। मेरा मानना है कि पार्टी अब उस पैटर्न पर चल रही है जिसे आम पब्लिक में गैर जाट की राजनीति कहा जाता है, क्योंकि मुख्य दो ही चेहरे होते हैं, प्रदेश अध्यक्ष और मुख्यमंत्री। तो चीफ मिनिस्टर ओबीसी से हो गए और प्रदेश अध्यक्ष ब्राह्मणों से हो गए। तो, तो मनोहर लाल आज उस भूमिका में है जो किसी समय सुषमा स्वराज जो भूमिका केंद्र में रहकर भी निभाती थी। जो एक तरह से मनोहर लाल की मुट्ठी में अभी हरियाणा है। कोई दाव लग भी सकता था इनका, रामविलास शर्मा का, मनोहर लाल भी शायद स्वीकार कर लेते, लेकिन वो बहुत तेजी के साथ में राव इंद्रजीत के निकट आ रहे थे। तो रामविलास शर्मा का जितना झुकाव रा-, राव इंद्रजीत की तरफ होता रहा, उतना ही वह अध्यक्ष पद से दूर होते चले गए। ये भी एक कारण है। मोहनलाल बड़ोली जो दिल्ली के आदेश आएंगे उनको इम्प्लीमेंट करवाने में सक्षम रहेंगे, वो किंतु परंतु नहीं करेंगे। जो वो आदेश मानने वाले व्यक्ति हैं। बड़ोली ज़्यादा लोगों की पसंद थे, मनोहर लाल की भी पसंद थे, पहली पसंद नहीं। तो मनोहर लाल की दूसरी पसंद को पार्टी ने अहमियत दी।
नमस्कार, मैं हूं शैली शर्मा और आप देख रहे हैं NJP haryana. आज हम बात करेंगे amit shah के महेंद्रगढ़ दौरे की। 16 जुलाई को amit shah महेंद्रगढ़ आने वाले हैं और साथ ही बात करेंगे हरियाणा में नियुक्त किए गए नए प्रदेश अध्यक्ष mohan lal badoli की। हमारे साथ है हमारे प्रधान संपादक, एनजेपी के प्रधान संपादक mahesh kumar vaid। Sir, सबसे पहले आपका स्वागत है। सर, आप यही बताइए, 16 जुलाई को amit shah का महेंद्रगढ़ में दौरा है, किस नज़रिए से आप देखते हैं?
शैली, amit shah दूसरी बार आ रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले पंचकुला आए थे, वो राज्य स्तर की विस्तारित कार्यकारिणी की बैठक थी और विस्तारित कार्यकारिणी का मतलब है कि पूरे हरियाणा से प्रमुख पदाधिकारियों को वहाँ बुलाया गया था।
जी।
amit shah के दौरे का उद्देश्य यह है कि लोकसभा चुनाव के बाद जो कार्यकर्ताओं का मनोबल डाउन हो गया है, उस मनोबल को कैसे ऊपर लाया जाए। तो amit shah के महेंद्रगढ़ दौरे को हम इस दृष्टि से देख सकते हैं कि वह कार्यकर्ताओं के मनोबल को ऊंचा लाने का प्रयास कर रहे हैं। भाजपा amit shah के दौरे को कितना महत्व दे रही है, इसको आप थोड़े से मैं बता रहा हूं आपको। अब से कुछ देर पहले, आज 10 जुलाई है, अभी लगभग 10 बजे के आसपास एक बैठक खत्म हुई है।
जी, जी।
सभी जिला अध्यक्षों के साथ वर्चुअल बैठक ले रहे थे मुख्यमंत्री नायब सैनी और जो नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष हैं mohan lal badoli।
mohan lal badoli.
Mohanlal Badoli और नायब सैनी ने अब ये बैठक ली है सभी जिला अध्यक्षों के साथ। तो इस बैठक में ये फैसला लिया है कि 13 तारीख को, ये तो बैठक आज वाली तो वर्चुअल हुई है, लेकिन 13 जुलाई को जो महेंद्रगढ़ में बैठक होगी उसमें सभी जिलाध्यक्ष भी बुलाए हैं, सभी पार्टी के प्रमुख पदाधिकारी भी बुलाए हैं।
जी, जी, जी।
वो वर्चुअल नहीं होगी, वो महेंद्रगढ़ में ऑन ग्राउंड बैठक होगी। उस बैठक में 16 जुलाई को जो amit shah का दौरा है महेंद्रगढ़ का, उसको लेकर के पूरी रणनीति तय की जाएगी। दौरे की रूपरेखा को अंतिम अंतिम रूपरेखा तय की जाएगी और अलग अलग लोगों की अलग अलग जिम्मेदारी दी जाएगी।
amit shah ने महेंद्रगढ़ को ही क्यों चुना?
आ, मैं आपको ये बताऊं कि दो चीज़ें हैं कि अमित शाह का ये दौरा मेरे हिसाब से सरकारी रहेगा, रिकॉर्ड में सरकारी रहेगा, लेकिन उद्देश्य रहेगा कि संगठन को कैसे मजबूती दी जाए।
जी जी।
महेंद्रगढ़ को क्यों चुना, इसका जवाब मैं आपको देता हूं कि महेंद्रगढ़ से लेकर के इधर फरीदाबाद तक और इधर जीटी रोड बेल्ट तक ये भाजपा का प्रभाव क्षेत्र हम कह सकते हैं कि 30-35 सीटें जो यहाँ है ये भाजपा के प्रभाव क्षेत्र की है। हम ये कह सकते हैं महेंद्रगढ़ जिले की जो चार विधानसभा सीटें हैं, चारों पर भाजपा के धर्मवीर चौधरी को बढ़त मिली है चारों सीटों पर। यहाँ तक कि महेंद्रगढ़ में कांग्रेस के विधायक वहाँ राव दान सिंह, फिर भी चौधरी धर्मवीर को वहाँ बढ़त मिली, अच्छा प्रदर्शन किया है।
अच्छा प्रदर्शन किया।
अमित शाह पहले भी महेंद्रगढ़ आए थे, बहुत समय पहले की बात है, और महेंद्रगढ़ को संघ की हम पाठशाला कह सकते हैं। फिर रामविलास जैसे पुराने नेता वहाँ हैं, अभी तो वहाँ कुछ लोग चल बसे पुराने नेता, लेकिन महेंद्रगढ़ में संघ को लेकर, भाजपा को लेकर पुराने ज़माने से ही काफ़ी काम हुआ था। तो महेंद्रगढ़ में पार्टी की जड़ें गहरी है। अमित शाह महेंद्रगढ़ में एक बड़ा संदेश देने आ रहे हैं। महेंद्रगढ़ से शुरुआत इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पार्टी वहाँ पर पहले से ही काफ़ी मजबूत स्थिति में है। थोड़ा सा वोट जो है उनका कम हुआ है, उस वोट को साध कर रखेगी पार्टी, इसलिए महेंद्रगढ़ आ रहे हैं ताकि उनका वोट जो है पूरा सद कर रहे और विधानसभा में अहिरवाल वैसे ही साथ दे जैसा 2014 में दिया था।
आप किन बड़े नेताओं के आने की संभावना देख रहे हैं, जैसे rao inderjit singh हो गए, इन जैसे नेताओं की आप संभावना देख रहे हैं क्या आने की?
देखिए, उनका नाम अमित शाह है। नरेंद्र मोदी के बाद पार्टी में उनका, चाहे संगठन जेपी नड्डा संभाल रहे हैं अध्यक्ष की हैसियत से, लेकिन पार्टी में उनका कद जो है, अभी किसी समय अटल आडवाणी की बात होती थी, अब मोदी शाह की बात होती है। जो शाह आ रहे हैं तो ऐसा कोई भी नेता नहीं बचेगा जो उस बैठक में नहीं पहुंचेगा, अमित शाह के साथ मंच साझा नहीं करेगा, किसी की हिम्मत भी नहीं होगी, सभी नेता आएंगे जो है। और आएंगे भी क्यों नहीं और नाराजगी भी क्यों दिखाएंगे। अमित शाह पार्टी के चेहरे हैं, उनके मंच पर तो राव इंद्रजीत भी रहेंगे, धर्मवीर भी रहेंगे, सारे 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 जो है वो भी।
वो तो सांसद है।
हाँ
आने वाले vidhansabha chunav में आप हरियाणा में क्या संभावनाएं देख रहे हैं?
देखो शैली, जो लोकसभा का चुनाव परिणाम है वो फिफ्टी फिफ्टी मैच रहा है। फिफ्टी फिफ्टी मैच के बाद में जो जनता के बीच शोर है वो ये है कि अब कांग्रेस बाजी मारेगी। जो इस शोर को खत्म करने के लिए, हाथ से जा रही बाजी को खिसकने से रोकने के लिए ही तो अमित शाह आ रहे हैं।
जी जी जी।
तो मैच फिफ्टी फिफ्टी का बताया जा रहा है लोकसभा चुनाव के संदर्भ में। तो लोकसभा चुनाव में तो मोदी मैजिक भी था थोड़ा बहुत, गुड़गांव बादशाहपुर जैसे विधानसभा क्षेत्र है उनमें मोदी का ही जलवा था, उनके नाम पर वोट मिले हैं जो है काफ़ी बड़ी संख्या में जो है।
अभी जो मोदी का नाम नहीं चलेगा जो इसमें अकेले, क्योंकि 10 साल के एंटी इनकम्बेंसी भी चलेगी जो, तो उस नाते अब हम ये कह सकते हैं कि अभी जो अमित शाह आ रहे हैं, अमित शाह पार्टी कार्यकर्ताओं में उत्साह भरने आ रहे हैं, ताकि जो एंटी इनकम्बेंसी है, पार्टी का कार्यकर्ता जो 50-50 का मैच परिणाम आया जो लोकसभा में, उससे जो मायूस हुआ है, उस, उस कार्यकर्ता के भीतर उत्साह का संचार हो सके। कार्यकर्ता लड़ेगा, फौज लड़ेगी, तभी तो जीत हासिल होगी।
जी, जी।
तो बूथ स्तर तक पार्टी को ताकत देने के लिए आ रहे हैं।
कल ही भाजपा ने नया प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया है 9 जुलाई को मोहनलाल बड़ोली को। क्या लगता है कितना कार्यकर्ताओं में जोश भर पाएंगे, कितना मजबूत मानते हैं आप उनको?
देखो शैली, बड़ी संख्या में हमने समीक्षकों के विचार पढ़े हैं। लोग कह रहे हैं कि सतीश पूनिया को हरियाणा का प्रभारी बना दिया, जाट नेता को, ब्राह्मण नेता को बागडोर सौंप दी प्रदेश अध्यक्ष की मोहनलाल बड़ोली की, और साथ में जो है ओबीसी के चेहरे के रूप में नायब सैनी है, दो केंद्र में मंत्री है।
जी, जी। प्रदेश अध्यक्ष की।
तो पार्टी जो पूरा का पूरा संतुलन बना रही है, ओबीसी हो गया, ब्राह्मण चेहरा हो गया सामान्य वर्ग से, और जाट वर्ग से सतीश पूनिया हो गया। मेरा इसमें थोड़ा सा दूसरे लोगों से डिफरेंस मानना है। मेरा मानना है पार्टी वही पुराने पैटर्न पर चल रही है, 2014, 2019, दो बल्कि बीच में तो एक बार धनखड़ को बागडोर सौंपी, मैं उस पैटर्न को अलग कर रहा हूँ। मेरा मानना है कि पार्टी अब उस पैटर्न पर चल रही है जिसे आम पब्लिक में गैर जाट की राजनीति कहा जाता है, क्योंकि मुख्य दो ही चेहरे होते हैं, प्रदेश अध्यक्ष और मुख्यमंत्री।
हम्म, हम्म, हम्म। सी।
तो चीफ मिनिस्टर ओबीसी से हो गए और प्रदेश अध्यक्ष ब्राह्मण से हो गए।
हम्म।
तो ब्राह्मण भाजपा का कोर वोटर है।
हम्म।
इस बार चर्चा चल रही थी कि कुछ वोट खिसक गया, खिसक गया। मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा वोट खिसका था, लेकिन थोड़ा बहुत खिसका था, लेकिन भाजपा के साथ ही ब्राह्मण है, ऐसा मेरा मानना है। तो मोहनलाल बड़ोली को इसलिए बनाया गया कि ब्राह्मण भाजपा का कोर वोटर है। भाजपा सब कुछ तो नहीं गंवा सकती, अपने कोर वोटर को कैसे खो सकती है? अनुसूचित जाति की बात चल रही थी, अगर पार्टी अनुसूचित जाति के किसी चेहरे को आगे लेती तो मान लेते कि पार्टी बड़ा दाव चल रही है, बड़ा रिस्क ले चल, रिस्क लेकर चल रही है, लेकिन हाँ कुछ अलग होता।
हम्म, हम्म। कुछ अलग होता।
लेकिन अगर ओबीसी चीफ मिनिस्टर और एससी प्रदेश अध्यक्ष होता तो फिर जो भाजपा का कोर वोटर था उसका खिसकने का डर रहता। तो भाजपा ने समझदारी से काम किया कि नॉन जाट की राजनीति करेंगे, एक ब्राह्मण चेहरा है अध्यक्ष का और एक चीफ मिनिस्टर है वो ओबीसी चेहरा है।
हम्म, हम्म।
चीफ मिनिस्टर डिक्लेयर हो गया है कि आगे भी अगर सत्ता में आएंगे तो यही चीफ मिनिस्टर रहेंगे।
नायब सैनी आएंगे।
तो जो अब ये दोनों चेहरे हैं, सतीश पूनिया को तो एक सफाई देने वाली बात नहीं होती, एक्सप्लेनेशन जैसे हम कहते हैं कि क्यों सफाई देनी पड़ रही है, तो बार बार वो जोड़ करके बताना पड़ रहा है कि जाट जो है, जाट जाति का जो है वो सतीश पूनिया वो प्रदेश प्रभारी बनाया गया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
प्रदेश प्रभारी की भूमिका उस तरह की नहीं होती जो प्रत्यक्ष नहीं होती, जो प्रत्यक्ष भूमिका प्रदेश अध्यक्ष की और चीफ मिनिस्टर की होती है। सत्ता का मुखिया।
चीफ मिनिस्टर होता है और संगठन का मुखिया प्रदेश अध्यक्ष होता है।
चीफ मिनिस्टर बड़ौली।
तो मोहनलाल बड़ोली और वो ये वही वो संभालेंगे। जो
प्रदेश अध्यक्ष की दौड़ में रामबिलास शर्मा का भी नाम आया था ब्राह्मण नेताओं में, तो इस पर आपका क्या कहना है?
नाम तो रामविलास शर्मा का भी था और अजय गौड़ का भी था, लेकिन मोहनलाल बड़ोली का जैसा मैंने बताया कि वो सबको साथ लेकर चलने की क्षमता।
हम्म। हम्म।
रामविलास शर्मा के मामले में दो रुकावट सबसे बड़ी थी, एक तो उनकी उम्र, दूसरा मनोहर लाल का राजी नहीं होना।
जी।
मनोहर लाल कभी भी रामविलास को अध्यक्ष के रूप में स्वीकार नहीं करते और मनोहर लाल को नाराज़ करके पार्टी उनकी नियुक्ति नहीं कर सकती थी, जो ऐसा था। जिस समय सुषमा स्वराज जीवित थी, भाजपा की सीनियर लीडर थी, वो हरियाणा के मामले देखती थी, उस समय रामविलास शर्मा को काफ़ी अहमियत मिलती थी।
जी।
और जिस समय रामविलास शर्मा बहुत ताकतवर थे हरियाणा में, उस समय वो मनोहर लाल को ज़्यादा भाव नहीं देते थे। तो उस समय की ये पुरानी बातें हैं। तो मनोहर लाल आज उस भूमिका में है जो किसी समय सुषमा स्वराज जो भूमिका केंद्र में रहकर भी निभाती थी। जो एक तरह से मनोहर लाल की मुट्ठी में अभी हरियाणा है, उनके उनको बाईपास करके कोई फैसला नहीं होता। मनोहर लाल नहीं चाहते थे कि रामविलास को कुर्सी मिले, लेकिन वो ये जरूर चाहते थे कि किसी ब्राह्मण नेता को मिले। तो रामविलास और अजय गौड़ दोनों आउट करके बीच का रास्ता निकाला गया, वो मोहनलाल बड़ोली को जो है कुर्सी सौंपी गई है।
रामबिलास शर्मा और मनोहर लाल के बीच खटास का कारण क्या मानते हैं आप?
देखिए, एक तो खटास बहुत पहले से, जैसे मैंने बताया कि जब रामविलास पावरफुल भूमिका में थे तो ज़्यादा भाव नहीं देते थे वो जो मनोहर लाल वगैरह को। दूसरा एक बड़ा कारण मैं बताऊं कि कोई दाव लग भी सकता था इनका, रामविलास शर्मा का, मनोहर लाल भी शायद स्वीकार कर लेते, लेकिन वो बहुत तेजी के साथ में राव इंद्रजीत के निकट आ रहे थे।
घमंड आ गया था। जी जी।
rao inderjit singh, चौधरी धर्मवीर और रामविलास शर्मा की जोड़ी बनती आ रही थी। तो रामविलास शर्मा का जितना झुकाव रा, राव इंद्रजीत की तरफ होता रहा, उतना ही वह अध्यक्ष पद से दूर होते चले गए। ये भी एक कारण है, राव इंद्रजीत से नज़दीकियां बनाना, ये भी एक कारण है जिससे रामविलास शर्मा कुर्सी से दूर रहे।
अब थोड़ा बड़ोली के बारे में बताइए कि उनकी खुद की क्या मजबूत स्थिति है, क्योंकि सोनीपत से उन्होंने चुनाव लड़ा था, वो हार गए थे। आपको क्या लगता है कितना संगठन कार्यकर्ताओं में जोश भर पाएंगे, कैसे काम कर पाए करेंगे?
देखो, सबसे बड़ी जो खूबी है मोहनलाल बड़ोली की वो है सभी को साथ लेकर चलने की क्षमता।
जी।
वह संगठन के आदमी है, वह चीज़ों को समझते हैं, कौन विरोध में जा रहा है, कौन समर्थन में है।
हम्म,
महामंत्री थे पहले तो उनको समझ है। वो विधायक तो एक ही बार बने हैं, अब की बार लोकसभा का चुनाव लड़ा उन्होंने, वो हार गए, मामूली अंतर से हारे हैं और उस क्षेत्र में हारे हैं जहाँ भूपेंद्र सिंह हुड्डा का काफ़ी प्रभाव था।
बाईस।
तो वोट जो उन्होंने लिए वो कम नहीं लिए हैं। जो पार्टी ने उनको इसलिए जिम्मेदारी सौंपी है कि एक तो उनका जो है ब्राह्मण चेहरा है, दूसरा उनकी पृष्ठभूमि संघ से है।
जी जी जी। हम्म।
तो भाजपा प्रदेश अध्यक्ष आमतौर पर उसे ही बनाती है जिसे भाजपा की रीति नीति की समझ हो, जिसे संघ की रीति नीति की समझ हो। मैं इसको और सही सरल शब्दों में कहूँ, जो संघ को समझता है।
हम्म।
वही तो भाजपा को समझता है सही ढंग से।
जो संघ की कार्यप्रणाली को समझता है वो ही आगे काम
तो मोहनलाल बड़ोली संघ की कार्यप्रणाली को समझते हैं। संघ की कार्यप्रणाली क्या है? सूचना है तो सोचना नहीं है, मतलब इम्प्लीमेंट करना है कामों को। मोहनलाल बड़ोली जो दिल्ली के आदेश आएंगे उनको इम्प्लीमेंट करवाने में सक्षम रहेंगे, वो किंतु परंतु नहीं करेंगे। जो है वो आदेश मानने वाले व्यक्ति हैं, मतलब जो हाईकमान का आदेश होगा उसको क्रियान्वित करने में पूरी ताकत लगाएंगे। वह नायब सैनी को भी साथ लेकर के चलेंगे, वो मनोहर लाल को भी साथ लेकर चलेंगे, उनका इंद्रजीत से भी बैर नहीं रहेगा। वो और जितने भी नेता हैं सबके साथ समन्वय बनाने में सक्षम है, विनम्र स्वभाव के हैं, ये मेरा मानना है।
सबके साथ समन्वय बना के रखें। जी जी।
तो मोहनलाल बड़ोली ने जब विधानसभा का चुनाव लड़ा था, उसके बाद में जो है लोकसभा की संभावना नहीं थी कि उनको टिकट दिया जाएगा, लेकिन जो सोनीपत के सांसद थे उनका कोई वीडियो वायरल हुआ था, उसको लेकर के ऐसा स्थिति हो गई थी पार्टी के सामने, तो पार्टी को लगा कि रमेश कौशिक की जगह किसे रिप्लेस किया जाए, कोई ब्राह्मण चेहरा ही लाया जाए, तब मोहनलाल बड़ोली को लड़ाया गया था।
हम्म, हम्म।
इसका मतलब पार्टी उन पर भरोसा करती थी और हार गए वो लोकसभा चुनाव। हारने के बावजूद अगर उन्हें अध्यक्ष बनाया गया है तो तो सीधी सीधी जाहिर बात है कि केंद्रीय संगठन ने उन पर जो दोबारा से भरोसा जताया।
पार्टी ने दोबारा विश्वास दिखाया, नेतृत्व में।
ये आम मोहनलाल बड़ोली के बारे में एक बात और कहना चाहूँगा, ये कहा जा रहा है कि ये मनोहर लाल की पसंद है। मुझे इस बात से इनकार नहीं है कि ये मनोहर लाल की पसंद नहीं है, मैं मानता हूँ ये मनोहर लाल की,
मनोहर लाल की पसंद तो अजय गौड़ भी थे।
हाँ हाँ, मैं यही बताना चाह रहा हूँ आपको कि मनोहर लाल की पहली पसंद तो अजय गौड़ भी बताए जा रहे थे, लेकिन अजय गौड़ के मामले को लेकर के हाईकमान ने, प्रदेश नेतृत्व ने उतनी सहमति व्यक्त नहीं की जितनी मोहनलाल बड़ोली के नाम पर थी।
हम्म। जी।
बड़ोली ज़्यादा लोगों की पसंद थे, मनोहर लाल की भी पसंद थे, पहली पसंद नहीं।
हम्म, हम्म।
तो मनोहर लाल की दूसरी पसंद को पार्टी ने अहमियत दी और मनोहर लाल भी संघ के स्वयं सेवक है, वह जानते हैं संगठन में कैसे काम किया जाता है।
हम्म।
मोहनलाल बड़ोली भी उसी पाठशाला में पढ़े हुए हैं जिस पाठशाला से मनोहर लाल निकले हैं, जिस पाठशाला से नायब सैनी निकले हैं।
जी, जी, जी।
तो ये मेरा कहना था मोहनलाल बड़ोली के बारे में।
Okay, thank you so much sir. अब देखना होगा कि 16 जुलाई को अमित शाह के आने से vidhan sabha chunav पर क्या असर पड़ेगा, अहिरवाल में कितना जोश बढ़ेगा और प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ोली के नियुक्त किए जाने पर विधानसभा में क्या असर दिखेगा। धन्यवाद। इसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।